Bigg Boss Ott 3 में इस बार अरमान मलिक और शिवानी कुमारी सबसे ज्यादा लाइमलाइट बटोर रही हैं। इसी बीच Bigg Boss Ott 3 के विजेता एल्विश यादव ने एक वीडियो जारी किया है। इस वीडियो में एल्विश अपने दोस्त मैक्सटर्न के साथ मिलकर शिवानी का मजाक उड़ाते दिख रहे हैं। एल्विश वीडियो की शुरुआत में कहते हैं, भाई शिवानी कुमारी, मैं बिग बॉस का बहुत शुक्रिया अदा करना चाहता हूं कि उसको आज कैमरा फुटेज कम मिली। भाई साहब, उसकी आवाज़ बहुत इरिटेटिंग है। भाई जिसको भी बुरा लगे लग जाए, हम हैं सच्चे आदमी। इसके बाद एल्विश के दोनों दोस्त शिवानी की नकल उतारते हैं। अब यह वीडियो देख शिवानी के फैंस भड़क गए हैं और कमेंट कर मैक्सटर्न को लताड़ लगा रहे हैं। एक ने लिखा, लेकिन तेरी तरह फेमस होने के लिए किसी से थप्पड़ तो नहीं खाया। वह एक ने लिखा, छपरी बैठे हैं एक से बढ़कर एक, एक लड़की की आवाज़ चुभ रही है। तुम लोग स्ट्रगल किए होते तो मालूम होता जीवन जीना, बाप की दौलत पर उड़ रहे हो तुम लोग। वह एक ने लिखा, तुम्हारी आवाज़ तो कोयल जैसी है ना। वह एक ने लिखा, और तुम्हारी आवाज़ उससे भी बकवास है। वह एक ने लिखा, तो कितना परेशान करने वाला लगता है, आइडिया है कुछ। एल्विश का ये वाला वीडियो शेयर करने के बाद एल्विश के दोस्त मैक्सटर्न उर्फ सागर ठाकुर ने लिखा, अगर आप चाहते हैं कि शिवानी की आवाज़ की वजह से आपको कानों से खून न बहे तो नीरज भैया को वोट दें। इसके अलावा मैक्सटर्न ने सोशल मीडिया पर इस बात का भी ऐलान किया कि अगर Bigg Boss Ott 3 के टॉप थ्री में शिवानी अपनी जगह बना लेती हैं तो वह शिवानी से बिना पूछे उनके अकाउंट में दो लाख पचास हज़ार रुपये डाल देंगे। अब ये ट्वीट पढ़ के लोग अपनी भड़ास निकालते नजर आए। वह एक ने लिखा, तो अब चेक तैयार रख, जब देना तो पिक क्लिक करके अपलोड करना। वह एक ने पूछा, और फर्स्ट वीक में एलिमिनेट हो गई तो? इस पर मैक्सटर्न ने कहा, तो दया करके 111 दे दूंगा। वह एक ने लिखा, भाई साहब स्क्रीनशॉट भेज देना प्रूफ के साथ। वहीं Bigg Boss Ott 3 से जुड़े अपडेट सोशल मीडिया पर वायरल हो रहे हैं। अब घर का राशन ना होने पर घर वाले परेशान हैं। रिसेंट वीडियो में शिवानी कुमारी को बोलते हुए सुना जा सकता है। वो बोल रही हैं, आज की ब्रेकिंग न्यूज, बिग बॉस के घर में सब लोग पानी पी रहे हैं। कंटेस्टेंट को लंच में मोरिंगा का पानी दिया गया है। इसके बाद सभी लोग बारी बारी से कुछ न कुछ कार्बोहाइड्रेट या खाने की डिमांड कैमरे पर करते हैं। बिग बॉस से हाथ जोड़कर रिक्वेस्ट करते हैं। बिग बॉस का जवाब आता है कि उन लोगों को लग रहा है कि दिखावे की यूनिटी से बिग बॉस का दिल पिघलेगा तो ये गलत है। वहीं एक और क्लिप में दिखाया जाता है कि शिवानी मिट्टी खाती हैं। साथ ही पूछते हैं कि वह मिट्टी खा रही है। इस पर शिवानी बोलती है, गाँव से लेकर आए थे भैया। घर में लोग उसका मजाक उड़ाते हैं तो शिवानी बोलती है, भूख लग रही है क्या करें। बाकी लोग समझाते हैं कि खाली पेट मिट्टी ना खाएं, पानी पीकर पेट भरें। वैसे इस स्टोरी पर आपका क्या कहना है कमेंट कर हमें जरूर बताएं। बॉलीवुड और एंटरटेनमेंट की खबरों के लिए देखते रहिए ABV एंटरटेनमेंट।